समुद्र की गहराई से भी ज्यादा गहरा उसमें छुपा रहसे है जहां दोस्तों पृत्विक का 71 प्रतिशत हिस्सा आज भी पूरी तरह रहसियों से भरा पड़ा है समुद्र के गहराई में छुपे रहसियों का पता लगाने के लिए साइंटिस दिन रात मेहनत करते हैं के बारे में पता चला है तो चलिए आज के इस वीडियो में समुद्र के अंदर मिले 10 सबसे खास और अदभुत चीज़ों के बारे में जानते हैं इसके लंबाई 2 से 3 मीटर और वजन 300 किलोग्राम तक होता है इसे समुद्रिक गाय भी कहते हैं मीट और तेल की वज़ा से इनका काफिश शिकार किया जाता है जसकी वज़ा से डुगॉंग विलॉप्थ होने के कगार पे पहुँच चुके होने के बावजूद कुछ लोग अपनी हरकतों से बाज नहीं आते कुछ साल पहले एक डुगॉंग और उसके बच्चे को इंडोनीजिया में मचवारों ने कैद कर लिया इन दोनों को कैद करके समुद्र के अंदर ही अलग पिंजरे में रखा गया था कैद करने वालों ने मदर डुगॉंग को जंजीर से बैंद रखा था इसे टूरस के लिए कैद किया गया था ताकि लोग डुगॉंग को करीब से देख सकें जब डाइवर्स को पिंजरे में कैद डुगॉंग को देखने की इजाज़त मिली उसके बाद जंजीर में बंदे इस पूर क्रीचर की फोटो पूरी दुनिया में वाइरल हो गई फोटो इंडोनीशिया एनिमल विल्फेर तक पहुँची उसके बाद मिनिस्टर ने मच्छुआरे के कैद से डुगॉंग और उसके बच्चे को आज़ाद कराया समुदर की गहराई में डूबा हुआ जहाज मिलना आम बात है लेकिन अगर समुदर में 90 फीट गहराई में ट्रेन के दो इंजन मिलें तो फिर ये हैरान करने के साथ ही कई सवाल भी प्यादा करता है 1985 में न्यू जोजी के समुदर में पॉल हिलपर ने 90 फीट की गहराई में ट्रेन के दो इंजन का पता लगाया डीप रसोच के बाद पॉल हिलपर ने बताया कि ये दोनों स्टीम इंजन 222T मॉडल के हैं इनका निर्मान लगभग 1850 में क्या गया था इंजन का वजन 15 तन था जिबकि उस समय इंजन का औसत वजन 35 तन हुआ करता था आखिलोजिस का कहना है कि ये दोनों इंजन निर्मान के कुछ समय बादी समुदर में डूब गए लेकिन ये समुदर में डूब है कैसे इस बात का जवाब किसी के पास नहीं है कोई नहीं समझ पा रहा कि आखिर 15-15 तन के दो इंजन समुदर में डूब है कैसे किसी भी historical document में इन दोनों इंजन का जखर नहीं है दो कॉंटिनेंस के बीच के borderline को map पे देखना तो काफी आसान है लेकिन यही borderline समुदर के अंदर देखने को मिल जाए तो फिर यह किसी surprise से कम नहीं है आइसलेंड के थिंग वाल वटन लेक के टेक्टॉनिक प्लेट्स में पड़ी लंबी दरार योरॉप और अमेरिका कॉंटिनेंस को अलग करती है सिल्फरा का दरार earth surface में पड़ी सबसे बड़ी दरारों में से एक है डाइवर्स के लिए इसे एक tourist place बनाया गया है सिल्फरा के गहराई 60 मीटर तक है लेकिन safety को देखते हुए डाइवर्स को 18 मीटर तक ही जाने की अजाज़त है इस लेक के पानी का तापमान 2 डिगरी से 4 डिगरी सेल्सियस तक होता है अत्यधिक ठंड के बावजूद सिल्फरा डाइवर्स का फिवरेट अटराक्शन बना हुआ है सिल्फरा क्रैक के एकमातर ऐसी जगा है जहाँ आप दो कॉंटिनेंस के बीच डाइविंग कर सकते हैं सिल्फरा क्रैक हर साल लगभग 2 सेंटीमीटर के सक रहा है नूम्बू 7 अपूलो 11 इंजिन नासा का अपूलो मिशिन मानव इतिहास के सबसे महतोपूर्ण मिशिन में से एक था इस अतिहासिक मिशिन से जुड़ी एक चीज़ काफी महतोपूर्ण है मार्च 2012 में आमिजन CEO जेफ बेजूज की एक्सपेडिशन टीम ने अपूलो 11 मिशिन में इस्तेमाल किये गए रॉकेट इंजिन को ढूण निकाला नासा समित सभी का मानना था कि ये इंजिन हमेशा के लिए गायब हो चुका है लेकिन जेफ बेजूज के परसनल इंटरस्ट की वज़ा से इस एंजिन को 40 साल बाद 12 लोग के सामने लाया जा सका मिशिन के दोरान अस्ट्रोनॉट्स को स्पेस में लाँज करने के बाद इफवन रॉकेट इंजिन 5000 माइल्स प्रतिगंटे की स्पीड से अर्थ इंवार्ण्मेंट में वापस आते हुए अट्लैंटिक ओशन के गहराई में खो गया था 2012 में जब इसे ढूणने के लिए सर्च ऑपरेशन चलाया गया तब ये एंजिन 14,000 फीट के गहराई में मिला ओशन से निकालकर इसे सियाटल की म्यूजियम में रखा गया है पहली नजर में शायद आपको ये एक बेशकिमती पत्थर लगे लेकिन आपको बता दें कि ये कोई चमकदार पत्थर नहीं बलके लिविंग ऑगनिजम है पसिफिक ओशन के गहराई में साइंटिस्स ने इस खूबसूरत क्रीचर को ढूंडा है 2016 में रोबोट की मदद से किये जा रहे है Sea Explore Mission के दौरान इस क्रीचर के बारे में पता चला कुछ साइन्टिस्ट इसे नया क्रीचर मान रहे हैं वही कुछ का कहना है कि ये ट्यूनिकेट नाम के समुदरी क्रीचर का छोटा रूप हो सकता है Possibility ये भी है कि ये किसी क्रीचर का अंड़ा हो आपको क्या लगता है ये क्या हो सकता है हमें जरूर बताएं हम पूरे यकीन के साथ कह सकते हैं कि आपने इस तरह का Natural Phenomena कभी नहीं देखा होगा Ice Finger of Death समुदर की एक बहुत बड़े मिस्ट्री है इस घटना में बर्फ की एक सीथी रेखा पानी को जमाते हुए नीचे की और आती है बर्फ की एलाइन जैसे ही समुदर की गहराई में सते तक पहुँचती है ये और तीजी से बढ़ने लगती है और अपने कॉंटाक्ट में आये सभी जीवों की जान ले लेती है यही वज़ा है कि इसे Ice Finger of Death कहा जाता है सते पर आते हैं इस बर्फ के संपर्क में आने वाले सभी जीव इसी में फस जाते हैं जिससे जाल में मचली फसते है फसने के तुरंत बाद ही जीव की मौत हो जाते है BBC ने इस घटना को अपने कामरे में कैट किया था उसके बाद ये पूरी दुनिया में वाइरल हो गया इस फिनॉमेना के बारे में साइंटस का कहना है बुल्गिरिया के ब्लैक सी में रसोचस ने सबसे पुराने जहाज को ढूंडा है ये जहाज लगभग 2400 साल पुराना है इसे 2000 मीटर की गहराई में ढूंडा गया इसे लकडी से बनाया था और इसकी लंबाई 23 फीट थी जिस जगा पर ये जहाज जूबा था वहाँ ऑक्सिजन की काफी कमी है जिस वज़ा से लकडी से बने होने के बावजूद ये आज भी विल प्रजॉवड है अत्यदिक गहराई में होने की वज़ा से इस जहाज को पूरी तरह से एक्स्प्लोर नहीं किया जा सका है और एक्स्प्लोरेशन प्रोग्राम आगे बढ़ाने के लिए रिसोर्चस को एक्स्ट्रा फंस की भी जरात है बाल्टिक सी अनामली समुदर के बड़े रहस्यों में से एक है 2011 में सोनार इमेज की मदद से पीटर लिंबर्ग ने इसे ढूंडा था पहली नजर में कोई भी इसे आसानी से एलियन शिप मान सकता है ये एलियन शिप की तरह ही गोल है इस अब्जेक्ट का डायमीटर 200 फीट है ये किसी भी आंगल से नाचरल फॉर्मेशन नहीं लगता है जिस वज़ा से लोग इसे एलियन शिप मानने लगे सोनार इमिज मिलने के बाद जब दूसरी टीम इस अब्जेक्ट के बारे में पता लगाने गई तो इस अब्जेक्ट के पास पहुँचते ही इनके सभी इलेक्टरिकल डिवाइसेज ने काम करना बंद कर दिया उन्हें फोटो और सैंपल के बिना ही वापसाना पड़ा इस घटना के बाद इसे एलियन शिप मानने वालों के दावों को और बल मिला हलनकी 2012 में ओशिन एक्स की एक टीम उस मिस्टीरियस अब्जेक्ट तक पहुँचने में काम्याब रही उस अब्जेक्ट से लिया गया सैंपल के जांच में ग्रेनाइट, नाइस और सैंड स्टोन पाया गया जैसे ये बात साबित हो गई कि ये एक नाचरल अब्जेक्ट ही है साइंटिस का कहना है कि ग्लेशियल और पोस्ट ग्लेशियल प्रोसेस की वज़े से इसका आकर गोल हो गया ओर्डिसी मरीन एक्स्प्लोरेशन कंपनी के लिए 1941 में डूबे एस जाहाज को डूड़ना किसी लौटरी से कम नहीं था चांदी से लदा हुआ ये मोचिन शिप 1941 में जौमनी के हमले में डूब गया था इस हमले में 85 लोगों की जयान भी गये डूबने के बाद 70 सालों तक इस जहाज का कोई सुराग नहीं मिला 2011 में ओर्डिसी मरीन एक्स्प्लोरेशन ने इस जहाज को ढूड़ने काला हलनकी ओर्डिसी मरीन और ब्रिटिश सरकार के बीच हुए डील के मताबिक 80 प्रतिशत चांदी ओर्डिसी मरीन और सिर्फ 20 प्रतिशत ब्रिटिश सरकार को मिलने की बैटताए हुए अब तक SSGAR सोपा से 48 टन चांदी निकाली जा चुकी है अंटी किथेरा मेकानिजम को दुनिया का पहला कंप्यूटर माना जाता है 1901 में रिसोचस ने समुदर के गहराई में एक इंशिंट शिप का पता लगाया इस जहाज से कई प्राजीन चीज़े मिली लेकिन इन सभी में से लकडी के बॉक्स में रखे एक सामान ने सभी का ध्यान अपनी और खीचा लाख कोशिशों के बावजूद कोई नहीं बता सका कि आखिर ये है क्या सब्सक्राइब करना न भोलें धान्यवाद